नमस्कार and I welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. सो Sri Lanka ने रिसेंटली 55 Indian Fishermen को अरेस्ट कर लिया है। इतनी बड़ी कार्रवाई Sri lanka ने शायद कई सालों में कभी नहीं करी और इस बात को लेकर तमिलनाडु में ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा गुस्सा है। यहाँ पे आप देख पाओगे इस पे आर्टिकल है, Sri Lanka Arrest 55 Indian Fishermen. और जो तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर हैं एम के स्टालिन, इन्होंने एक चिट्ठी भी लिखी है डॉक्टर एस जयशंकर को और ये कहा है कि 55 Indian Fishermen को जो अरेस्ट किया है जल्द से जल्द इनको छुड़वाओ, क्योंकि देखो तमिलनाडु में सेंटिमेंट आज के समय ये है कि एक तो हम लोग इनकी हेल्प करते हैं, Sri lanka की हम लोग इतनी हेल्प कर रहे हैं, बदले में ये लोग कोई वार्निंग नहीं देते, कोई चांस नहीं देते बाकी फिशरमैन को, सीधा या तो गोलियां चलाते हैं या फिर उनको अरेस्ट करते हैं बहुत ही बड़े स्केल पर। अब रिसेंटली आप अगर देखो तो इंडिया की 8 फिशिंग शिप पकड़ ली है Sri Lanka ने और वहां से 55 फिशरमैन को उन्होंने किया है अरेस्ट। Sri Lanka ने यह कहा कि ये लोग फिशिंग करते करते हमारे वाटर्स में आ गए थे, इसलिए इन लोगों ने इनको अरेस्ट किया है। तो तमिलनाडु के सीएम ने यहाँ पर यह कहा है कि Sri Lanka के जो एक्शंस हैं बहुत अग्रेसिव है, सेंट्रल गवर्नमेंट को इंटरवेंशन यहाँ पर करनी चाहिए और हमारे फिशरमैन को वापस भारत में बुलाना चाहिए। अब यहाँ पर आपको समझना होगा कि इंडिया की जो सदर्न स्टेट्स है वहाँ पर एक गुस्सा इस बात को लेकर भी है कि Sri Lanka ने रिसेंटली ट्राई करी ऑर्गेनिक फार्मिंग चाइना के फर्टिलाइजर से, बुरी तरीके से फेल हो गई। फिर अचानक से उन्होंने इंडिया को कहा कि हमारी हेल्प करो, हमने इनके लिए नैनो फर्टिलाइजर सेंड किए, इनकी और तरीके से हेल्प करी, लाइन ऑफ क्रेडिट भी इनको ऑफर करी है। इन द फ्यूचर भी Sri Lanka को बचाने के लिए इंडिया बिलियंस ऑफ डॉलर्स का एक पैकेज अनाउंस करने वाला है। इस सब के बावजूद भी अगर ये हमारे फिशरमैन को ऐसे ट्रीट करते हैं तो हमको यहाँ पर जेन्युइनली सोचना होगा कि हम किस कंट्री की हेल्प कर रहे हैं, do they even value us. क्योंकि लाइफ में भी आपने काफ़ी बार देखा होगा, आप किसी आदमी की लगातार हेल्प करते रहो मगर आपकी हेल्प कभी वैल्यू नहीं करी जाएगी। तो क्या सिमिलर केस यहाँ पर जियोपॉलिटिकली भी एग्जिस्ट करता है? तो डिस्कस करते हैं इस इशू को, काफ़ी कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा कि इनमें से कौन सी एक ऑफिशियल लैंग्वेज है Sri Lanka की? English, French, Sinhala, Malayalam. Comment section में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। नाउ प्रीवियस वीडियोस में मैं आपको बता चुका हूं कि Sri Lanka एक बहुत ही बड़े आर्थिक संकट में है। कम शब्दों में यह समझ लो, पाकिस्तान का आर्थिक संकट उतना बड़ा नहीं है जितना Sri Lanka का आर्थिक संकट है। ऑलरेडी इस छोटे से देश पर जो टोटल कर्जा है ये करीब 70 टू 80 बिलियन डॉलर्स के आसपास तक पहुंच चुका है और अभी तो ये बढ़ेगा। अभी ये काफी हद तक मैं मान के चल रहा हूं कि 1.8 टाइम्स और बढ़ने वाला है 2026 तक। मोस्ट प्रॉब्ली इनका जो टोटल डेट है ये 150 से लेकर 140 बिलियन डॉलर्स तक भी हो सकता है। मुझे पता नहीं कि ये लोग कैसे चुकाएंगे इतना सारा पैसा। मगर Sri Lanka की सरकार ने भारत को रिक्वेस्ट करी है कि हमारे लिए अर्जेंट इकोनॉमिक पैकेज बनाओ।
इसके अंडर हमको कुछ बिलियंस चाहिए, सॉफ्ट लोन में कुछ मिलियंस और चाहिए, और उसके अलावा हमारे देश में कुछ कल को कंस्ट्रक्शन करनी है, रेलवे बनानी है, उसके लिए भी हमको सॉफ्ट लोन चाहिए। तो इंडिया इस पर काम कर रहा है, बहुत ही जल्द आपको दिखेगा कि फूड, मेडिसिन, फ्यूल, वेरियस और कमोडिटीज़ के लिए इंडिया एक मेगा पैकेज अनाउंस करेगा for the people of Sri Lanka. और अगेन हम ये सब तब कर रहे हैं जब श्रीलंका ने बार बार गुहार लगाई है कि वी नीड इंडियाज हेल्प, क्योंकि चाइना ने भी एक बार को यहाँ पर हाथ पीछे कर लिए हैं। चाइना आज के समय श्रीलंका को और लोन ऑफर नहीं कर रहा। तो तब जाकर जब कोलंबो ने एक एसओएस, फाइनेंशियल एसओएस सिग्नल भेजा दिल्ली को, तब इंडिया ने यहाँ पर ऐड किया है। मगर क्लियरली हम देख सकते हैं ये लोग इंडिया की जो फ्रेंडशिप है इसको वैल्यू नहीं करते। इनके एक्शन से साफ पता लगता है। आप इससे पहले देख लो अगस्त 2021 में इन्होंने इंडियन फिशरमैन पे फायरिंग स्टार्ट कर दी थी। क्या आप इमेजिन कर सकते हैं कि श्रीलंका की जो नेवी है, जो इनके कोस्ट गार्ड है, ये कल को चाइनीज शिप के साथ ऐसा कर दे? मैंने आज तक सुना नहीं है कि चाइनीज फिशरमैन को श्रीलंका ने ऐसे पकड़ा हो। इवन दो बीच में रिपोर्ट्स आई हैं काफ़ी बार कि चाइना की जो फिशिंग शिप्स है वो काफ़ी बार चाइना से ऑल द वे श्रीलंका आकर इनके वाटर में फिशिंग कर चुकी है। तो आई थिंक अब टाइम आ चुका है कि हम श्रीलंका की जो इकोनॉमिक हेल्प है उससे अपने एटलीस्ट अपने जो फिशरमैन की वेलबींग है उस एंगल को भी कनेक्ट करके देखें, नहीं तो फायदा क्या है। एज ए कंट्री अगर हम किसी देश की हेल्प कर रहे हैं, इतना तो हम एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं कि वो लोग हमारे सिटीजन्स को एक कॉमन डिसेंसी देंगे। अगर मान लो कोई फिशरमैन इनकी साइड आ जाते हैं तो अगर इनकी कोस्टल बोट्स इतनी कैपेबल है कि उनको अरेस्ट कर ले, उन पर गोलियां चला ले, तो उनको वार्निंग भी दे सकती है, उनको पीछे धकेल भी सकती है। उनके पास बहुत से ऑप्शंस होते हैं, क्योंकि अभी के लिए जिस तरीके से श्रीलंका बिहेव कर रहा है हमारे फिशरमैन के साथ, मैं आपको बता दूं इन द फ्यूचर इंडिया और श्रीलंका के बीच में एक डिप्लोमेटिक इशू खड़ा हो जाएगा इस टापू को लेकर, काचाथीवू टापू। ये टापू इंडिया ने श्रीलंका को गिफ्ट कर दिया था 1976 में, और ये इतना इंपॉर्टेंट फिशिंग स्पॉट है। आज के समय इंडिया के जो कई फिशरमैन हैं इस टापू के आसपास ही पकड़े जाती हैं। हमने कई चीज़ें इतिहास में ऐसी करी है जो समझ नहीं आता, does not make any sense whatsoever. तो साउथ की बहुत सारी स्टेट्स है वो आज के समय डिमांड कर रही हैं कि काचाथीवू जो ये टापू है इंडिया को वापस लेना चाहिए, क्योंकि क्लियरली श्रीलंका ने इतिहास में इंडिया की जो हेल्प है इसको अप्रिशिएट किया है। इवन 1971 वॉर में भी आप अगर देखो तो श्रीलंका कहीं ना कहीं पाकिस्तान की हेल्प कर रहा था। श्रीलंका ने काफ़ी बार जो पाकिस्तान एयरफोर्स के फाइटर जेट्स है उनको रिफ्यूल करने की भी अनुमति दे दी थी अपने देश में ड्यूरिंग द 1971 वॉर। अब इस सब के अलावा श्रीलंका ने अब रिसेंटली एक और स्टेप ये भी उठाया है कि इंडिया के साथ जो फिशरीज का इशू है ना, इसको ये लोग लेके जाएंगे यूएन में, यूएसए के पास, इंटरनेशनलाइज करेंगे इसको। और इससे भी साफ साफ ये दिखता है कि इंडिया के रिगार्डिंग इनकी कोई खास रिस्पेक्ट नहीं है, कहीं से ये लोग वैल्यू नहीं करते हमारी हेल्प को। और एक बार ये इशू अगर प्रॉपरली इंटरनेशनलाइज हो गया, किसी ट्राइब्यूनल में इस पर केस स्टार्ट हो गया, तो डेफिनेटली इंडिया और श्रीलंका के रिलेशंस इससे खराब ही होंगे। तो यहाँ पर मैं जानना चाहूँगा आपका ओपिनियन, क्या ऐसे सिनेरियो में आप मानते हैं कि इंडिया को एक इकोनॉमिक पैकेज रिलीज करना चाहिए श्रीलंका के लिए, या आप मानते हैं कि नहीं, आई I mean mean, इन्होंने कुछ भी हमारे लिए किया नहीं है, इंडिया की कहीं पर हेल्प नहीं करी है, उल्टा हमारे फिशरमैन को ये लोग हरास कर रहे हैं। तो लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में, मैं जानना चाहूँगा आपका ओपिनियन कि क्या ये फिशरमैन का इशू होते हुए भी इंडिया को इकोनॉमिकली हेल्प करनी चाहिए sri lanka की या फिर नहीं। आप अपनी आर्ग्यूमेंट में ये भी लिख सकते हैं कि देखिए चाइना का इशू है, अगर हम हेल्प नहीं करते तो हो सकता है कि sri lanka बहुत ही ज़्यादा डेस्परेशन में फिर से अपनी बहुत सारी जो ज़मीन है ये गिरवी रख दे, वो हमारी सिक्योरिटी का इशू बन जाएगा। तो मजबूरी में हमको ये सब झेलना ही होगा कि हमारे फिशरमैन को ये हरास करेंगे और साथ साथ में हमसे इकोनॉमिक हेल्प भी मांगेंगे। तो लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में। ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है of the country of Sri Lanka. तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन सी सिन्हाला। दो यहाँ पर लैंग्वेजेस है, तमिल और Sinhala. Both of them are the official languages of Sri Lanka. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सिंपली जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको मिलेगा ये link buy any course using the code PD10, और यहाँ पे आप अगर क्लिक करोगे तो आपके सामने खुलेगा ये पेज और आप कोई भी एग्जाम, किसी भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे UPSC, SSC, bank, CDS, IIT, JEE, NEET, किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं थ्रू Unacademy. मगर यहाँ पर जो कोर्सेज के प्राइस लिखे हैं पे करने की आवश्यकता है नहीं। Use the code PD10। For example आपको प्रिपेयर करना है for UPSC, click on UPSC CSE, get subscription और यहाँ पे आप खरीद सकते हैं प्लस या फिर आइकॉनिक कोर्स। मगर जो यहाँ पर प्राइसेस लिखे हैं, never pay these prices. Simply यहाँ पर कोड डालो PD10 और प्राइसेस यहाँ पर अपने आप गिर जाएंगे। So use the code and save your hard earned money. So इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.